प्रश्न चार, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखकर सरलतम रूप में बदलिए। पहला प्रश्न है शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच, तो इसको क्या करना है, दशमलव संख्याओं को क्या करना है, भिन्न के रूप में लिख करके। तो पहले इसको भिन्न के रूप में लिखना है, तो शून्य दशमलव शून्य शून्य पाँच को भिन्न के रूप में लिख लेंगे तो हो जाएगा पाँच बटा एक हज़ार, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक है। देखिए दशमलव के बाद तीन अंक है तो एक पे तीन शून्य देंगे बटा में, यानी पाँच बटा एक हज़ार हो जाएगा। तो दशमलव के बाद जितना अंक रहेगा उतना ही शून्य रहेगा एक पे, ठीक है। तो पाँच बटा एक हज़ार हो गया भिन्न के रूप में। तो दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में बदल दिए हैं। अब सरलतम रूप में लिखना है तो देखिए पाँच से एक हज़ार कट जाता है, दो सौ बार में दो सौ पचे एक हज़ार, यानी इसका उत्तर आ गया एक बटा दो सौ। पाँच से एक हज़ार कट गया दो सौ बार में, दो सौ पचे एक हज़ार, तो ऊपर कुछ नहीं है तो एक लिख लेंगे और बटा दो सौ, एक बटा दो सौ, इसका हो गया सरलतम रूप। तो इस तरह से पहले दशमलव संख्याओं संख्या को भिन्न के रूप में बदलना है, फिर सरलतम रूप में उसका उत्तर लाना है। दूसरा पचहत्तर दशमलव छः, तो ये हो जाएगा, ये दशमलव रूप में दिया हुआ है पचहत्तर दशमलव छः, तो इसको भिन्न के रूप में लिख लेना है। तो भिन्न के रूप में हो गया सात सौ छप्पन बटा दस, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक है तो एक पे एक शून्य देंगे, तो सात सौ छप्पन बटा दस हो गया। तो ये हो गया भिन्न रूप में। अब इसको सरलतम रूप में लाना है तो देखिए दो से कट रहा है, दो पचे दस, दो से ये भी कट रहा है, दो तिया छः, एक इधर गया पंद्रह हो गया, दो सते चौदह, एक इधर गया सोलह हो गया, दो अठी सोलह, यानी तीन सौ अठहत्तर बटा पाँच। तो दो से दोनों कट रहा था, दो पचे दस और तीन सौ अठहत्तर दूना होता है सात सौ छप्पन, तो सरलतम रूप आ गया तीन सौ अठहत्तर बटा पाँच। अब नहीं कटेगा किसी भी संख्या से, तो ये हो गया सरलतम रूप। तो इसका उत्तर आ गया तीन सौ अठहत्तर बटा पाँच। तीसरा एक पॉइंट छः आठ, एक दशमलव छः आठ, तो इसको पहले ये दशमलव रूप में दिया हुआ है तो इसको भिन्न के रूप में लिख लेंगे तो हो जाएगा एक सौ अड़सठ बटा सौ, क्योंकि दशमलव के दशमलव के बाद दो अंक है तो एक पे दो शून्य देंगे, ठीक है। तो एक सौ अड़सठ बटा सौ हो गया, ये हो गया भिन्न रूप में। तो दशमलव दशमलव रूप से भिन्न रूप में ला दिए हैं, अब इसका सरलतम रूप में लाते हैं। तो देखिए चार से कट रहा है, पच्चीस चौके सौ, चार से ये भी कट रहा है, चार चौक सोलह, चार दूना आठ, यानी बयालीस चौके एक सौ अड़सठ, पच्चीस चौके सौ, तो चार से दोनों कट रहा था, तो इसका सरलतम रूप आ गया बयालीस बटा पच्चीस। अब नहीं कटेगा किसी भी संख्या से, तो एक दशमलव छः आठ बराबर हो गया बयालीस बटा पच्चीस। चौथा प्रश्न, बारह दशमलव बारह दशमलव नौ आठ चार, तो दशम दशमलव रूप में दिया हुआ है, इसको भिन्न रूप में बदल लेते हैं तो हो जाएगा बारह हजार नौ सौ चौरासी बटा एक हजार। दशम दशमलव के बाद तीन अंक है तो एक पे तीन शून्य देंगे बटा में, तो बारह हजार नौ सौ चौरासी बटा एक हजार हो गया, ठीक है। अब देखिए आठ से कट रहा है, ठीक है, आठ से ये दोनों कट रहा है, आठ के पहाड़ा में दोनों आ जाएगा, यानी एक सौ पच्चीस अठी एक हज़ार, आठ से दोनों कट जाएगा, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस यानी आठ से एक हज़ार को काटेंगे तो एक सौ पच्चीस बार में कटेगा, क्योंकि एक सौ पच्चीस आठ ही होता है एक हज़ार। अब आठ से ये भी कट रहा है, इसलिए देखिए आठ से दोनों कट रहा है, इसलिए आठ से दोनों काट लेंगे। चार से भी कट रहा है, ठीक है, तो चार से काटेंगे तो फिर दो बार काटना पड़ेगा, इसलिए डायरेक्ट आठ से काट देते हैं। तो आठ गुना एक आठ, चार इधर गया उनचास हो गया, तो आठ छः अड़तालीस, एक इधर गया अट्ठारह हो गया, तो आठ दूना सोलह लगा देंगे, दो इधर गया चौबीस हो गया, आठ तिया चौबीस। देखिए आठ से पूरा पूरी कट गया है, तो आ गया एक हज़ार छः सौ तेईस बटा एक सौ पच्चीस, ठीक है। आठ से दोनों कट रहा है, चार से भी दोनों कट रहा है, दो से भी दोनों कट रहा था, तो दो से अगर काटते तो तीन, दो तीन बार काटना पड़ता, चार से भी काटते तो दो बार काटना पड़ता, तो आठ से काटे हैं तो डायरेक्ट देखिए इसका उत्तर आ गया, अब नहीं कटेगा, ठीक है। तो आठ से दोनों कट रहा है इसलिए आठ से काट लेंगे, तो इसका उत्तर आ गया एक हज़ार छः सौ तेईस बटा एक सौ पच्चीस।
पांचवा प्रश्न, शून्य दशमलव शून्य शून्य चार, तो ये दशमलव शून्य दस दशमलव शून्य शून्य चार है, यानी दस दशमलव रूप में दिया हुआ है, तो इसको भिन्न रूप में लिख लेंगे तो हो जाएगा चार बटा एक हज़ार, क्योंकि दशमलव के बाद तीन अंक है तो एक पे तीन शून्य देंगे बटा में, ठीक है, तो चार बटा एक हज़ार हो गया। तो दशमलव रूप से भिन्न रूप में आ गया है। अब इसको सरलतम रूप में लाना है, तो चार से एक हज़ार कटते कट जाता है, ठीक है, तो पच्चीस चौके सौ हुआ और एक हज़ार है तो दो सौ पचास हो जाएगा, यानी चार से एक हज़ार दो सौ पचास बार में कट जाएगा, दो सौ पचास चौके एक हज़ार, तो इसका उत्तर आ गया एक बटा दो सौ पचास सरलतम रूप में। छठा प्रश्न है छः दशमलव छः छः दशमलव छः आठ, तो इसको लिखेंगे, ये दशमलव रूप में है तो इसको भिन्न रूप में लाएंगे पहले, तो हो जाएगा छः सौ अड़सठ बटा सौ, क्योंकि दस दशमलव के बाद दो अंक है तो एक पे दो शून्य देंगे तो छः सौ अड़सठ बटा सौ हो गया, यानी दशमलव रूप से भिन्न रूप में आ गया है। अब इसको सरलतम रूप में लाना है, तो देखिए चार से दोनों कट रहा है, पच्चीस चौके सौ, चार से ये भी कट रहा है, चार गुना एक चार, दो इधर गया छब्बीस हो गया, चार छक चौबीस लगाएंगे, दो इधर गया अट्ठाईस हो गया, चार सते अट्ठाईस, तो चार से छः सौ अड़सठ, एक सौ सड़सठ बार में कट जाएगा, तो एक सौ सड़सठ चौके छः सौ अड़सठ, पच्चीस चौके सौ, यानी एक सौ सड़सठ बटा पच्चीस, तो छः दशमलव छः आठ बराबर आ गया एक सौ सड़सठ बटा पच्चीस। अब नहीं कटेगा ये किसी भी संख्या से, तो ये हो गया सरलतम रूप। तो दशमलव रूप से भिन्न रूप में लाना है, फिर सरलतम रूप में उसको काट के ला देना है, तो इसका उत्तर हो गया एक सौ सड़सठ बटा पच्चीस।